नमस्कार मित्रों, आज का हमारा टॉपिक है कि इस पृथ्वी पर जन्म लेने वाली आत्माएँ कहाँ से आती है, कौन से लोक से आती है और आप कौन से लोक से आते हैं। तो इस पे हमारे ज्योतिष शास्त्र में बहुत सारा विस्तृत वर्णन है। तो जो या तो वो जो आत्मा जो आती है, जैसे आप है तो आप कहाँ से आए हैं, आपकी आत्मा कहाँ से आई है, कहाँ पृथ्वी लोक से आई है, पितृलोक से आई है, पाताल लोक से आई है या फिर स्वर्ग लोक से आई है। तो ज्योतिष शास्त्र ये बताता है कि इसमें शनि और सूर्य, शनि से सूर्य का संबंध, शनि से सूर्य की दूरी देखकर हम ये जान सकते हैं कि कौन सी आत्मा कहाँ से आई है। तो आइए हम कागज़ पर इसको समझते हैं। जो भी आपकी कुंडली है, जैसी भी आपकी कुंडली है, उसमें आप बहुत आसानी से इसको देख सकते हैं। तो आइए हम कागज़ पर इसको समझते हैं। जैसा कि हर किसी के पास अपनी जन्म कुंडली होती है, जन्म कुंडली में बारह खाने होते हैं। जन्म कुंडली में ये आपकी जन्म कुंडली है, इसमें बारह खाने होते हैं अलग अलग। इसमें ये जो स्थान होता है, यहाँ चाहे कोई भी अंक हो, यहाँ पे चाहे कोई भी अंक हो, एक हो, दो हो, तीन हो, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, कोई भी हो, तो वह पहला स्थान लग्न स्थान कहलाता है। इस तरीके से अंक आपके जन्म कुंडली में लिखे होते हैं। अब आपका शनि जो है, शनि अगर आपका यहाँ पर है, यहाँ लिखा है, और सूर्य यहाँ लिखा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि एक, दो, तीन और चार, मतलब शनि यह जो है, सूर्य जो है शनि से चौथे स्थान में है। तो इसी तरीके से जब कभी भी आपका शनि, शनि से सूर्य यह दूसरे या बारहवें स्थान में है, दूसरे या बारहवें। अब शनि से दूसरा कौन सा है? शनि से ये एक और दो, मतलब यहाँ अगर सूर्य लिखा है या शनि से बारहवां ये है, तो यहाँ या इन दो जगह में से अगर आपका शनि या सूर्य है तो आप का जो सोल है, आपका जो आत्मा है, वो निश्चित तौर से स्वर्गलोक से आया है और यह अपने कुछ हिसाब, अपना कुछ लेन देन, अपने जो कार्मिक बंधन है उनको छुड़ाने के लिए वहाँ से यहाँ पे आया है। आइए अगला देखते हैं हम कि अगर एक, दो, तीन, मतलब आपका सूर्य यहाँ पर है या यहाँ पर है, मतलब आपके शनि से सूर्य जो है तीसरे स्थान में है या ग्यारहवें स्थान में है तो आप जो है, आपका सोल जो है वह पितृलोक से आया है। इसका मतलब यह है कि उस आत्मा को अपने परिवार से लगाव था, उस परिवार का उसका लेना देना था, इसीलिए यह आत्मा फिर से पितृलोक पे यहीं पर ही घूमकर, यहीं पर ही अपने पाप और पुण्य के कर्मों का बैलेंस करने के लिए यहीं पर ही फिर से वहाँ से आकर पितृलोक से यहाँ पर इसने जन्म लिया है। चलिए देखते हैं शनि से सूर्य अगर पांचवें या नौवें स्थान में है, मतलब एक, दो, तीन, चार और पाँच, छः, सात, आठ, नौ, मतलब यहाँ पर और यहाँ पर अगर सूर्य है, आप अपने कुंडली में देखना है, शनि से गिनना है, अंक आपके कुंडली में लिखे हुए हैं। तो अगर पाँच और नौ से आते हैं तो आप पृथ्वी लोक की ही आत्मा है और पृथ्वी पर ही आपने जन्म लिया है। आपका पुण्य और पाप का जो अकाउंट है वह बैलेंस है, उसको आप अच्छी तरीके से मेंटेनेंस करके यहाँ पे आप अपने पाप और पुण्य के हिसाब से आप फल की प्राप्ति करेंगे। जैसे आप अच्छे कर्म करते हैं तो आप अच्छा फल प्राप्त करेंगे, बुरे कर्म करते हैं तो बुरा कर्म प्राप्त करेंगे। उसी तरीके से अगर शनि से सूर्य छः और आठवें स्थान में अगर है तो आप पाताल लोक से आए हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे आपके एम्बिशंस रहेंगे, आप पैसा कमाने के पीछे जाएंगे, आप भोगों में लिप्त रहेंगे, इस तरीके का आपका नेचर बनेगा। और अंतिम जो है, अगर शनि से सूर्य अगर केंद्र में है, शनि से सूर्य केंद्र में है, तो केंद्र के स्थान कौन से होते हैं? एक खुद शनि और सूर्य की युति, नंबर चार, नंबर सात और नंबर दस। इन केंद्र स्थानों में अगर सूर्य है तो आप मुक्त आत्मा है, आपका कोई कर्म यहाँ पे आपका बाकी रह गया है, उसको पूरा करने के लिए आप इस पृथ्वी तल पे आए हैं। तो इस तरीके से आप काउंट करिए। आपका यहाँ पे अंक कोई भी हो सकता है, पहले स्थान में, ये लग्न स्थान में, यहाँ से आपने काउंट करना है। अगर दो और बारह है तो आप स्वर्गलोक से आए हैं, तीन और ग्यारह है तो पितृलोक से आए हैं, पाँच और नौवें स्थान में सूर्य है तो पृथ्वी पृथ्वीलोक से आए हैं, छठवें और आठवें स्थान में तो आप पाताल लोक से आए हैं, और एक चार सात दस अगर है तो आप मुक्त आत्मा है, आपके कर्मों का कुछ बंधन बाकी रह गया था, इसलिए उसको आपने पूरा करने के लिए यहाँ पे आपने जन्म लिया है। आशा करता हूँ मेरा यह वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।